नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव, उनको लेकर जो घमासान मचा है, इसी बीच भारतीय जनता पार्टी ने दो अहम किरदार उतारे हैं। दोनों ही परिचित किरदार हैं। पहले रामलला, राम मंदिर, राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जाना, उनको लेकर, उनके बुलावे को लेकर जिस तरह से ट्रस्ट के लोग यहाँ आए और उनका पूरा का पूरा गुणगान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने ट्वीट पे किया, उससे एक बात साफ हो गई कि इन पाँच विधानसभाओं को जीतने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो या RSS, दोनों को ही रामलला की सख्त जरूरत है। और दूसरा किरदार हम सब जानते हैं, वह है ED। ED की छापेमारी, जाँच एजेंसियाँ जिस तरह से पहुँची हैं rajasthan, rajasthan के मुख्यमंत्री, उनके बेटे वैभव के यहाँ और बाकी और लोगों के यहाँ, उससे लग रहा है कि इन पाँच राज्यों को जीतने के लिए भाजपा को इन दो किरदारों की बहुत सख्त जरूरत है और इस आधार पर चुनाव में जीत हासिल करने के लिए साम दाम दंड भेद सब कुछ इस्तेमाल करना चाहती है भारतीय जनता पार्टी। दोस्तों, जिस तरह से तमाम जगहों पे जो नारे लग रहे हैं, सोशल मीडिया पे जो कैंपेन चल रहा है कि हम राम को लाए हैं, तुम हमको जिता कर लाओ चुनाव में, मकसद बहुत साफ है। चाहे दशहरे पर दिया हुआ Mohan bhagwat, RSS प्रमुख Mohan bhagwat का भाषण हो या प्रधानमंत्री का यह ट्वीट, यह दोनों एक तरह से एजेंडा सेट कर रहे हैं। अंततः पहुँची भाजपा वहीं जहाँ उसे अंतिम आसरा है। उसे अंतिम आसरा है राम मंदिर के भव्य दिव्य निर्माण पर। और हमें लग रहा था कि इस कार्ड को 2024 के आम चुनाव में इस्तेमाल किया जाएगा, लेकिन जैसा कि हम सब जानते हैं कि 2024 में जो कार्ड इस्तेमाल होना था या जिसकी पूरी तैयारी थी, जिसका ब्लूप्रिंट खुद Mohan bhagwat ने दशहरे के भाषण में दिया कि किस तरह से पूरे देश में इसके इर्द-गिर्द भव्य दिव्य आयोजन होगा, और तो और उन्होंने यह भी बता दिया कि उनके निशाने पर अब कौन है, कौन बुद्धिजीवी हैं, कौन कल्चरल एक्टिविस्ट हैं, जिनसे उन्हें लग रहा है कि हिंदू राष्ट्र का, या यूँ कहें कि हिंदू राष्ट्र का जो पूरा का पूरा रास्ता निकल रहा है राम मंदिर से, उसमें अड़चन आएगी।
वो हमारे राष्ट्रीय आदर्श भगवान राम, उनके बाल स्वरूप का रामलला का मंदिर ayodhya में बनने जा रहा है। अपने मंदिर में रामलला प्रवेश करने वाले हैं 22 जनवरी को।
ये प्रसंग हम देखने वाले हैं। उसमें सब लोग तो आ नहीं सकेंगे, सुरक्षा की बात रहेगी, वहां के व्यवस्थाओं की बात रहेगी, धीरे धीरे बाद में जाएंगे अपनी अपनी सुविधा से। परंतु उस दिन अपने सारे देश में हम अपने अपने जगह अपने छोटे छोटे मंदिरों में ऐसा वातावरण बना सकते हैं। भगवान राम धर्म की मर्यादा के प्रति समाज में सब लोगों को अपनाने वाले भगवान राम थे। भगवान राम करुणा के प्रतीक है। इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए ऐसा आत्मीयता का, सर्वसमावेशकता का, समरसता का, प्रेम का, स्नेह का वातावरण, धार्मिकता का वातावरण सर्व देश में बने, ऐसे छोटे-छोटे कार्यक्रम अपने जगह पर तो हम कर ही सकते हैं।
लेकिन इन पांच विधानसभा चुनाव के लिए इस कार्ड का इस्तेमाल होना बहुत गंभीर संकेत दे रहा है। इसमें mizoram बहुत खास है क्योंकि उसका पड़ोसी राज्य मणिपुर 3 मई से जल रहा है, यानी तकरीबन 200 दिनों से वहां पर आग लगी हुई है और उस आग को बुझाने में भाजपा की डबल इंजन सरकार पूरी तरह से नाकाम रही है। प्रधानमंत्री narendra modi जो गली मोहल्ले में एक 17-18 किलोमीटर के रोड को इनॉग्रेट करने में पहुंच जाते हैं, रैपिड ट्रेन को इनॉग्रेट करने पहुंच जाते हैं, वंदे भारत एक्सप्रेस को झंडी दिखाने के लिए पहुंच जाते हैं, वह प्रधानमंत्री आज तक मणिपुर नहीं जा पाए हैं, जिसे लेकर बहुत गहरे पैमाने पर नाराजगी है और माना जा रहा है कि mizoram भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत ही मुश्किल राज्य है। madhya pradesh में शिवराज सिंह चौहान के खिलाफ बड़े पैमाने पर असंतोष है, खुद उन्हीं की पार्टी में असंतोष है, जिसे कैलाश विजयवर्गीय को उतारकर डैमेज कंट्रोल किया जा रहा है। rajasthan में भारतीय जनता पार्टी का हाल ये है कि प्रचार की कमान तो खुद प्रधानमंत्री narendra modi ने संभाल रखी है, लेकिन प्रधानमंत्री narendra modi और गृह मंत्री अमित शाह की बिल्कुल उल्टे खेमे की माने जाने वाली वसुंधरा राजे को भी इस बार मान मनोबल करके चुनावी मैदान में उतारना पड़ा है। यानी हाल बहुत मुश्किल है, क्योंकि chhattisgarh में बताया जा रहा है कि कांग्रेस अपनी जमीन पकड़े हुए है और उसकी वापसी लगभग तय मानी जा रही है, अन्यथा जब तक कुछ और बड़ा घटित ना हो जाए। यानी इन पांच राज्यों में भारतीय जनता पार्टी को जीत तक पहुंचाने के लिए अभी तक उसके पास जितने के जितने औजार थे, हथकंडे थे, प्रचार था, वह सब बहुत सफल होता नहीं दिखाई दे रहा। और ऐसे में राम मंदिर का, राम मंदिर के इर्द गिर्द जो पृष्ठभूमि बन रही है उसका प्रवेश होना बता रहा है कि भारतीय जनता पार्टी 2024 का आम चुनाव जिस मुद्दों पे लड़ेगी वह तो साफ ही है। इन पांच विधानसभाओं के लिए भी उसके पास रामलला का कार्ड एक मजबूत कार्ड के तौर पर सामने आया है। और जो दूसरा कार्ड है या दूसरा औजार है वह भी हम बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, जांच एजेंसियों की दबिश, छापेमारी, और यह एक बहुत कॉमन टूल हो गया है। पिछली बार भी हमने देखा था जिन विधानसभाओं में चुनाव थे और ख़ास तौर से जहां विपक्षी दलों की सरकारें हैं, चाहे वो तमिलनाडु हो, rajasthan हो, chhattisgarh हो, पंजाब हो, हर जगह हमने देखा है कि इस तरह से जो जांच एजेंसियां हैं उनके निशाने पर विपक्षी नेता होते हैं। महाराष्ट्र में तो पूरा जो ऑपरेशन लोटस चला, जो वॉशिंग मशीन भाजपा की थी, उसमें किस तरह से धुलकर अजीत पवार बाहर आए और आज की तारीख में जब हम आपसे बात कर रहे हैं, सब लोग देख रहे हैं कि वही भ्रष्ट करप्ट अजीत पवार डिप्टी सीएम हैं महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार के। लिहाजा एक बात बहुत साफ है कि इस तरह की जो चुनावी राजनीति है उसमें एक नया घटक है, नया कारगर घटक है इन जांच एजेंसियों का इस्तेमाल, जिसे 2014 से लेकर 2023 तक बखूबी भारतीय जनता पार्टी अपने पक्ष में इस्तेमाल कर रही है। यहाँ पर हमने चर्चा की ayodhya की, ayodhya में बन रहे भव्य दिव्य राम मंदिर की। ayodhya है उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश से एक और खबर आती है जो वहाँ चल रहे रामराज का पर्दाफाश करती है। यह खबर आपको, हमको, सबको विचलित करती है। यह खबर है कानपुर से। कानपुर में 14 बच्चों को, जी हाँ, 14 बच्चों को HIV संक्रमित खून चढ़ा दिया गया। कुल 180 लोगों को चढ़ाया गया, जिसमें से 14 मासूम बच्चे हैं। यह सब कुछ उत्तर प्रदेश के सरकारी अस्पताल में होता है। और इस तरह का जो रामराज उत्तर प्रदेश में फैला हुआ है, क्योंकि हम यह ज़रूर देख रहे हैं कि जो हमारा मीडिया है, जो अखबार है, वो तमाम तरह के घोटालों की बात करते हैं, तमाम तरह की घटनाओं का जिक्र करते हैं, लेकिन जब सवाल आता है बच्चों का, जब सवाल आता है मासूमों की ज़िंदगी का, उसे हेडलाइन नहीं बनाते हैं, उस पर कवरेज नहीं होती है। और उत्तर प्रदेश लगातार ऐसा राज्य बना हुआ है जहां पर एक के बाद दूसरी इस तरह की नृशंस चीज़ें हो रही हैं, एक के बाद एक घटनाएं होती हैं, जहां पर स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन पूर्व आईपीएस अधिकारी दारापुरी को सिर्फ दलितों के लिए जमीन मांगने के सवाल पर गिरफ्तार करके जेल डाल देता है, वही प्रशासन इन तमाम तरह की घटनाओं पर चुप्पी थाम लेता है और हमारा आपका प्रिय मीडिया पूरी तरह से इन खबरों को गायब कर देता है। चर्चा जब बच्चों की हो रही है तब तस्वीर सामने आती है फ़िलिस्तीन के बच्चों की, और फ़िलिस्तीन पर जो इज़राइल का हमला है, जिस तरह से बर्बर और क्रूर हमला चल रहा है, उसे लेकर भारतीय मीडिया में जिस तरह से एक तरफा कवरेज है इज़राइल के पक्ष में, और इज़राइल के पक्ष में उतरते हुए वे फ़िलिस्तीन की जनता पर जो कहर बरपा हो रहा है, जिस तरह से बम वर्षा हो रही है, जिस तरह से gaza पट्टी को नेस्तनाबूद करने पर पूरा का पूरा सिस्टम उतारू है, उसके बारे में कवरेज नहीं करता है। इसी क्रम में देखिए ये जो वीडियो आया है, यह वीडियो ज़रूर देखना और सुनना चाहिए। ये एक ऐसी बॉलीवुड एक्ट्रेस हैं जिनको मोदी जी भी फॉलो करते हैं। यह मोदी जी की तो भक्त हैं ही। घोषित तौर पर यह संसद पहुंचती हैं जब महिला आरक्षण बिल पास होता है और महिलाओं के अधिकारों के लिए बात करती हैं। जी हाँ, कंगना रनौत। और देखिए यह पहुंची इज़राइल एम्बेसी। यह वीडियो जो सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है, इसमें जो बहुत अहम बातें वह कह रही हैं, दरअसल उससे पता चलता है कि जो भक्तगणों की संवेदना है वह किस तरह से मानवता के खिलाफ खड़ी हुई है। ये खुलेआम कह रही हैं कि भारत जिस तरह का हिंदू राष्ट्र है, मैडम अभी मोदी जी को घोषणा तो करने दीजिए, अभी Mohan bhagwat जी को घोषणा तो करने दीजिए, इंतजार कीजिए। अभी तक जब आप ये सब कुछ बोल रही हैं, वह भी विदेश के एक ऐसे अहम राजनयिक के सामने, तब भ्रम होता है कि आप क्या भारत की एम्बेसडर बन गई हैं वहां पर।
I've been very vocal about, also because we as a Hindu nation, what has been happening to Hindus and uh, even the Hindu genocide for centuries that continued, we identify a lot with Jews, and I strongly believe that um, as like we deserve a, a Bharat dedicated to Hindus, Jews also deserve one nation, you know, one nation on this, uh, and they can't give us that one land is uh, is rather inhuman.
लेकिन देखिए जिस तरह से कंगना रनौत हंस हंस के बात कर रही हैं और बताने की कोशिश कर रही हैं कि भक्तों की जो पूरी टोली है, जो सरकार की पूरी टोली है, वह इज़राइल के साथ खड़ी है, वह रोंगटे खड़ी करती है। वह इसलिए रोंगटे खड़ी करती है क्योंकि जिस समय वह बोल रही हैं उस समय फ़िलिस्तीन, फ़िलिस्तीन की जनता, gaza पट्टी इतिहास के बर्बर हमले को झेल रही है।
हजारों की तादाद में बच्चे मारे जा चुके हैं, अस्पताल नष्ट हो रहे हैं। ये आलम है कि अमेरिका, अमेरिका के राष्ट्रपति तक को इफ और बट लगा के बात करना पड़ रहा है, यानी लेकिन, किंतु, परंतु का इस्तेमाल करना पड़ रहा है। लेकिन ये अंधभक्तों की जो झांसी की रानी है, ये खुलकर कहती हैं कि इसी तरह से हमारे ऊपर भी हमला हुआ था, यानी एक बदले की राजनीति के द्वार खोल रही हैं वह इज़राइल में इजरायली राजदूत के साथ खड़े होकर। और इससे पता चलता है कि किस तरफ देश बढ़ रहा है। आज के एपिसोड में मैंने दो तरह के युद्धों की बात की, एक युद्ध, एक समर, एक चुनावी समर, चुनावी युद्ध जो पांच विधानसभाओं को जीतने के लिए लड़ा जा रहा है। और आप देखिए कि वहां पर जिस तरह से जो हथकंडे इस्तेमाल हो रहे हैं वह क्या हैं। वहां पर रामलला लाए गए हैं, वहां पर सुरक्षा एजेंसियां लाई गई हैं, और वहीं दूसरी तरफ जो युद्ध लड़ा जा रहा है, जहां पर मानवता तार-तार हो रही है, वह है इज़राइल का फ़िलिस्तीन पर हमला। अंत में देखिए यह वीडियो। यह वीडियो अल जजीरा के पत्रकार का वीडियो है। वह पत्रकार जो रिपोर्टिंग कर रहा है युद्ध भूमि में खड़ा होकर, और अचानक उसके पास खबर आती है कि उसका पूरा परिवार इज़राइल के बम हमले से ख़त्म हो गया। पत्नी, बच्चा और बेटी सब ख़त्म हो गए। सवाल बहुत सीधा सा है कि यह जो नफरती ब्रिगेड है, चाहे देश में हो या विदेश में, यह सिर्फ खून, खून और तबाही को बुला रही है। शुक्रिया।